हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएँगे हम मटन का कीमा। इसके लिए हमने 500 ग्राम कीमा लिया है, इसमें थोड़ी सी कलेजी भी मिक्स की है। इसकी मैरिनेशन के लिए हमें चाहिए दही, गरम मसाला पाउडर, अदरक लहसुन का पेस्ट, नमक स्वाद अनुसार और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तो शुरू करते हैं मैरिनेशन। सबसे पहले हमें कीमे में दही ऐड करना है। इसके बाद गरम मसाला पाउडर, दो टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। इसके बाद नमक स्वाद के अनुसार और लास्ट में लाल मिर्च पाउडर। इन्हें हमें अच्छे से मिक्स करना है। हम हाथ का ही इस्तेमाल करेंगे और हाथ से अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि मसाला पूरे कीमे में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये देखिए, यहाँ पर अच्छे से मसाला मिक्स हो चुका है। अब हम इसे एक घंटे के लिए फ्रीज़ में रख देंगे ताकि ये अच्छे से मैरिनेट हो जाए। लगभग एक घंटे बाद हमें एक कढ़ाई में तेल गरम करना है। ध्यान रहे ये सिर्फ तेल नहीं, इसमें हल्का सा घी भी लेना है। जैसे एक टेबल स्पून घी और दो टेबल स्पून हमने यहाँ पर तेल लिया है। तेल अच्छे से गर्म होने के बाद इसमें हम कीमा ऐड कर देंगे और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक कीमा अच्छे से गल नहीं जाता और कलेजी भी अच्छे से गल नहीं जाती। लगभग पंद्रह से बीस मिनट हमें इस प्रोसेसिंग में लगने वाले हैं। ये देखिए, यहाँ पर कीमे ने तेल छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। लगभग पाँच मिनट के बाद हमें इसे ढककर पकाना है। बीच बीच में हम इसे चेक भी करते रहेंगे और चलाते रहेंगे ताकि ये नीचे ना लग जाए। लास्ट में चेक करेंगे। देखिए, यहाँ पर कीमा हमारा पूरी तरीके से पक चुका है और कलेजी भी पूरी तरीके से गल चुकी है। अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। अब हम इसके लिए ग्रेवी रेडी करेंगे। इसके लिए हमें कुछ बेसिक से मसाले लेने हैं, जैसे कि यहाँ पर तीन कटे हुए प्याज का पेस्ट लिया है, हल्दी, धनिया और लाल मिर्च पाउडर, कुछ सूखे मसाले, लौंग, काली मिर्ची और अदरक लहसुन का पेस्ट और नमक स्वाद के अनुसार।
एक भगोनी में तेल गरम करेंगे। दो बड़े चम्मच तेल यहाँ पर हमने लिया है। तेल गरम हो जाने के बाद इसमें लौंग, काली मिर्च और सूखे मसाले ऐड कर देंगे। आप अपनी इच्छा के अनुसार भी सूखे मसाले ले सकते हो। इसके बाद हमें इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देना है और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक अदरक लहसुन की स्मेल ना निकल जाए। इसको हमें हिलाते रहना है लगातार, क्योंकि अदरक है उसमें तो इसलिए नीचे भी चिपक सकता है वो। आप यहाँ देखिए, ये पूरी तरीके से पक चुका है, इसकी स्मेल भी निकल चुकी है। अब इसमें हम प्याज का पेस्ट डाल देंगे। प्याज के पेस्ट को हम तब तक पकाएँगे जब तक प्याज की स्मेल ना निकल जाए और कलर हल्का ब्राउन ना हो जाए। इसके बाद इसमें हम नमक स्वाद के अनुसार ऐड कर देंगे। ध्यान रहे हमें इतना ही नमक डालना है जिससे ये ग्रेवी ग्रेवी में स्वाद आ जाए। यहाँ पर प्याज ने तेल छोड़ना शुरू कर दिया है। अच्छे से भुनाई करनी है इसकी। प्याज की स्मेल निकलने के बाद हमें हल्दी, धनिया और लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देना है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसे हमें तब तक पकाना है जब तक तेल मसाले से अलग नहीं हो जाता। इसके बाद हमें इसमें गरम मसाला ऐड कर देना है और अच्छे से भुनाई करनी है। यहाँ पर आप देखिए तेल अच्छे से अलग हो चुका है और इसकी भुनाई होना भी शुरू हो गई है। मसाला नीचे लग ना जाए इसलिए हमें बीच बीच में पानी भी ऐड करते रहना है। यहाँ पर आप देखिए मसाला पूरी तरीके से भुन चुका है, बहुत अच्छा सा कलर भी आ चुका है। अब हमें कुछ नहीं करना, इस ग्रेवी को उस mutton Keema kaleji में ऐड कर देना है जिसमें हमारा mutton Keema kaleji तैयार हो जाएगा। ये देखिए हमने पूरी ग्रेवी कीमा कलेजी में ऐड कर दी है। इसे पाँच दस मिनट के लिए ऐसे ही पकाना है। यहाँ पे देखिए आप कितने अच्छे से हमारी रेसिपी तैयार हो गई है। ये सर्व करने लायक हो गई है, आप इसे ऐसे ही सर्व करें।